Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक, जो कि आप लोगों के विद्युत धारा नाम के चैप्टर का ये लास्ट टॉपिक है। उसके बाद आप लोगों का ये जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो जाएगा। और इस टॉपिक का नाम है विद्युत शक्ति या फिर Electrical power. इसको नॉर्मली हम लोग शक्ति ही बोलते हैं, विद्युत शक्ति कहने के बजाय सिर्फ शक्ति बोलते हैं इसको, ठीक है। और आप लोग शक्ति यानी कि पावर नाम से परिचित ही ज़रूर होंगे, ठीक है। मान लीजिए दो व्यक्ति हैं, ए और बी, ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। दोनों को 10 मिनट दिया जाता है कि 10 मिनट में जितना दूरी तय करना है, जितना किलोमीटर उतना दौड़ लो। तो ये जो नाम का बंदा है वो मान लीजिए इसी 10 मिनट में 1 किलोमीटर दूरी तय करता है, और जो बी नाम का बंदा है इसी 10 मिनट में 2 किलोमीटर की दूरी तय कर पाता है। तो मैं अगर आप लोगों से पूछी कि पूछूं कि बताइए शक्ति किसका ज़्यादा है, किसका पावर ज़्यादा है, तो आप बोलेंगे कि बी का, बी नाम के बंदा का। क्यों? क्योंकि ये 10 ही मिनट में ज़्यादा दूरी तय कर पा रहा है, 2 किलोमीटर। इसका मतलब इसके पास क्या है, पावर ज़्यादा है, शक्ति ज़्यादा है। बिल्कुल उसी तरह होता है हम लोगों के विद्युत धारा में। विद्युत धारा में क्या होता है, जब इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं ना तो उन्हें मेहनत करनी पड़ती है, कार्य करना पड़ता है, ठीक है। तो एक सेकंड में वो इलेक्ट्रॉन जितना काम कर पाते हैं, जितना मेहनत कर पाते हैं, उसी को बोला जाता है विद्युत शक्ति। अगर कोई इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में ज़्यादा दूरी तय, सॉरी, ज़्यादा काम कर पाएगा, उसको क्या बोला जाएगा, उसका पावर ज़्यादा है, यानी कि शक्ति ज़्यादा है। और अगर कोई इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में बहुत कम कार्य करता है, बहुत कम मेहनत करता है, इसका मतलब उसका शक्ति क्या है, कम है। तो इसीलिए यहाँ पर डिफिनेशन क्या बन रहा है, एकांक समय में, यानी कि एक सेकंड, एकांक समय को क्या कहते हैं, एक सेकंड कहते हैं। तो एक सेकंड में किया गया कार्य शक्ति कहलाता है। एक सेकंड में इलेक्ट्रॉन जितना काम करते हैं उसको क्या बोला जाएगा, शक्ति कहलाएगा। एक सेकंड में वो ज़्यादा काम करेंगे तो उसका शक्ति ज़्यादा, कम काम करेंगे तो उसकी शक्ति कम। और इसीलिए यहाँ पर P बराबर क्या है, P बराबर है कार्य बटा समय। P है विद्युत शक्ति, यानी कि शक्ति को ही P से सूचित किया जाता है। तो शक्ति बराबर क्या, कार्य बटा समय, यानी कि जितना समय में जितना कार्य किया जाएगा, ठीक है, उसी को क्या बोला जाता है, शक्ति। तो यहाँ पर कार्य को W से सूचित किया जाता है, कैपिटल W, और समय को T से सूचित किया जाता है, T से डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पर एक सूत्र मिल गया, P बराबर W बटा T, ठीक है। इसको याद करने की ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं, ये तो इसी तरह याद हो गया। जितना समय में जितना कार्य किया जाए उसी को क्या बोला जाता है, शक्ति, P बराबर W बटा T, ठीक है। ये याद याद तो हो गई, इसको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, याद हो गया। अब आगे देखिए, कार्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, कार्य को किस में मापा जाता है, तो कार्य को जूल में मापा जाता है, ठीक है। तो P बराबर कार्य के जगह पर हम लोग जूल लिख सकते हैं, ठीक है। और समय को किस में मापा जाता है, तो सेकंड में मापा जाता है, समय का ऐसा ही मात्रक सेकंड। तो P यानी कि विद्युत शक्ति का जो SI मात्रक होता है वो होता है जूल बटा सेकंड, और इसी को एक नाम दे दिया गया है वाट, ठीक है। क्या नाम दे दिया गया है, वाट, जिसको स्मॉल डब्लू से सूचित किया जाता है, छोटा वाला डब्लू से वाट को। तो विद्युत शक्ति का जो एस आई मात्रक हो गया वो क्या हो गया, वाट हो गया। वाट को जूल बटा सेकेंड भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे पूछता है कि एकांक समय में एकांक जूल कार्य क्या कहलाता है, ठीक है। क्या बोल रहा है, एकांक समय यानी कि एक सेकेंड, एकांक समय को क्या बोलते हैं, एक सेकेंड, और एकांक जूल यानी कि एक जूल। तो एक सेकेंड में सेकेंड के जगह एक सेकेंड रख दीजिए, ठीक है। और एकांक जूल बोल रहे हैं ना, तो जूल के जगह एक जूल है, ठीक है। तो एक से एक कट जाएगा, कितना आएगा, एक। तो विद्युत शक्ति कितना हो जाएगा, एक वाट का। तो आप लोगों का आंसर क्या होगा, इस तरह लिखिएगा आप लोग, एकांक समय में एकांक जूल कार्य एक वाट के शक्ति के बराबर होता है। सिंपल, ये दोनों कट जाएगा तो एक ही आया, सेकंड के जगह पर एक सेकंड रखिए, जूल के जगह पर एक जूल रखिए, दोनों कट जाएगा तो एक आएगा, यानी कि एक वाट क्या है, शक्ति है। सिंपल हो गई, इतना हो गया क्लियर बात। देखिए अब यहाँ पर एक और चीज़ आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि जो शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है, ठीक है, लेकिन इससे भी बड़ा एसआई मात्रक होता है किलो वाट, ठीक है। जैसे कि आप लोगों का ग्राम होता है और किलोग्राम, द्रव्यमान को ग्राम में मापते हैं ना और किलोग्राम दोनों में मापते हैं, बिल्कुल उसी तरह विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक वाट भी होता है, किलो वाट भी होता है। और एक किलो वाट जो होता है ना, एक हज़ार वाट के बराबर होता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग एक किलोग्राम जो होता है एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर एक किलो वाट एक हज़ार वाट के बराबर होता है। वाट, किलो वाट इससे भी बड़ा होता है, किलो वाट से भी बड़ा होता है, मेगावाट, गीगावाट, ठीक है, इस तरह होता है। विद्युत शक्ति का एक और ऐसा ही मात्रक है हॉर्स पावर, ठीक है। क्या है, हॉर्स पावर, यानी कि घोड़े की शक्ति। और एक हॉर्स पावर यानी कि जो होता है ना, विद्युत शक्ति को हॉर्स पावर में भी मापा जाता है, पावर को। तो एक हॉर्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। सात सौ छियालीस वाट मिलकर एक हॉर्स पावर बनाता है। और इसी को बोला जाता है कि एक जो घोड़ा होता है उसके पास जितनी शक्ति होती है बिल्कुल उतना ही के बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। अब देखिए एक और चीज़ आता है, विद्युत ऊर्जा। विद्युत जो ऊर्जा होता है ना, विद्युत ऊर्जा, इसका एसआई मात्रक जरा देखिए, एसआई मात्रक यहाँ पर आप लोगों का विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक watt, kilowatt, megawatt, gigawatt इस तरह होता है, लेकिन विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, वाट घंटा। यहाँ पर एसआई शक्ति का एसआई मात्रक वाट और विद्युत ऊर्जा का एसआई मात्रक वाट घंटा, ठीक है। लास्ट में घंटा लग जाता है, किलो वाट घंटा, मेगावाट घंटा, गीगावाट घंटा, इस तरह लास्ट में अगर घंटा लग गया तो समझ जाइए वो विद्युत ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है। और अगर लास्ट में सिर्फ वाट दिखे आप लोग, वाट, किलो वाट, मेगावाट, तो समझ जाइए वो विद्युत शक्ति का ऐसा ही मात्रक है, ठीक है। अब आगे समझिए, देखिए अब इस सूत्र को यहाँ पर लाइए, P बराबर W बटा T।
अब देखिए, इसके पहले वाले वीडियो में मैं बताई थी आप लोगों को उष्मा के बारे में, हीट के बारे में, और सूत्र क्या निकला था, हीट बराबर निकला था वी आई टी, एक और सूत्र निकला था I square R into T, और एक और सूत्र निकला था वी स्क्वायर बटा आर इंटू टी। ठीक है, इस तरह निकला था ना, ये तीनों सूत्र निकला था। और उसमें मैं बताई थी कि जो हीट होता है उष्मा, वो डब्लू यानी कि कार्य के बराबर होता है, ये इनडायरेक्टली दोनों बराबर होते हैं। और मैं आप लोगों को ये भी बात बताई थी कि एच के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, डब्लू लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एच को हटाकर डब्लू लिख सकती हूँ ना, तो डब्लू बराबर वी आई टी, डब्लू बराबर आई स्क्वायर इंटू टी और डब्लू बराबर वी स्क्वायर बटा आर इंटू टी। ये आप लोगों को डब्लू का फार्मूला मिल गया। अब तीनों को एक एक कर कर रखिएगा। पी बराबर डब्लू के जगह वी आई टी रखिए मान, वी आई टी रखने पर बटा टी, टी से टी कट गया, यहाँ पर आप लोगों का P बराबर क्या आया, P बराबर आया वी आई। ये हो गया आप लोगों का पहला नंबर सूत्र। ठीक है, अब दूसरे वाले ये वाले मान रखिए W का, W के जगह I square into R and into T रखिए, I square R into T और फिर बटा में टी, फिर टी से टी कट गया, आप लोगों का P बराबर क्या आया, P बराबर आया ये टी से टी कटने पर आई स्क्वायर इंटू आर, तो आई स्क्वायर इंटू आर, ये हो गया आप लोगों का पावर का दूसरा नंबर फार्मूला। ठीक है, अब देखिए, अब तीसरा मान रखिए डब्लू का, डब्लू के जगह पर क्या है, वी स्क्वायर बटा आर इंटू टी, तो वी स्क्वायर और बटा में है आर ना, तो बटा में आर और इस बटा में क्या है, बटा में टी है ही है, तो टी दे दीजिए, और इंटू में क्या है, टी। ठीक है, तो फिर टी से टी कट जाएगा और यहाँ पर पी बराबर एक और सूत्र निकल जाएगा वी स्क्वायर बटा आर। तो ये हो गया आप लोगों के पावर यानी कि शक्ति का तीसरा नंबर फार्मूला। और ये तीनों फार्मूला को आप लोगों को याद रखना चाहिए। क्यों याद रखना चाहिए? क्योंकि ये न्यूमेरिकल में हेल्प करेगा, बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये तीनों फार्मूला याद करना है, और ये आप लोग याद भी नहीं रहेगा, ये याद रहेगा ना सब, तो इसमें आप लोग, ये है आप लोगों का मेन फार्मूला, इसमें इन तीनों का मान भरकर आप लोग ये खुद फार्मूला तैयार कर सकते हैं, जिस तरह मैं अभी की। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। तो इसी के साथ आप लोगों का ये विद्युत धारा नाम का चैप्टर कंप्लीट होता है। इससे रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।